So hi everyone, welcome back to another very important video session from your own channel Ozone Classes. मेरा नाम है doctor Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor. आज हम लोग बात करने वाले हैं about the taxonomic hierarchy. Taxonomy की एक बेसिक डेफिनेशन हम लोग समझ चुके थे। आज हम उसकी कैटेगरीज के बारे में बात करने वाले हैं, यानी टेक्सा के बारे में बात करने वाले हैं। हमने टेक्सा को क्या-क्या बोला था दोस्त? हमने टेक्सा को कैटेगरी भी बोला था, हमने टेक्सा को रैंक भी बोला था, हमने टेक्सा को यूनिट भी बोला था और हमने टेक्सा को ग्रुप भी बोला था। यानी जब आप किसी ऑर्गेनिज्म की क्लासिफिकेशन करते हैं, it becomes very important for us to put that organism into variety of these categories और वैरायटी ऑफ these groups. आज हमें यह जानना है कि ये जो टेक्सास हैं, ये जो कैटेगरीज हैं, ये जो ग्रुप्स हैं, ये जो रैंक्स हैं, इनके नाम क्या-क्या हैं, इनमें से कौन सी कैटेगरी सबसे छोटी या सबसे बेसिक है, इनमें से कौन सी कैटेगरी सबसे बड़ी या सबसे ब्रॉड है। इन कैटेगरीज को आप अगर एक सीरियल में अरेंज कर देते तो क्या हायरार्की बनती है, इन सारी चीजों के बारे में हम लोग एक डीप डिस्कशन आज करने वाले हैं। सो प्लीज मेक श्योर आप इस लेक्चर के साथ एंड तक बने रहें और एंड के पीवाईक्यू जरूर सॉल्व करें, जिससे आपको एक आइडिया लग जाए कि एग्जामिनेशन में क्या पूछा जाता है एंड आप उसे किस हद तक सॉल्व कर पा रहे हैं। चलिए यार, बिना वक्त जाया किए पहुंच जाते हैं हमारे टॉपिक पे, that is taxonomic categories. जैसा कि टॉपिक के नाम से साफ-साफ पता लग रहा है, Taxonomic Categories मतलब हम उन कैटेगरीज के बारे में बात करेंगे, हम उन टेक्सास के बारे में बात करेंगे जो टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन में इस्तेमाल होती हैं। तो हम लोगों को बखूबी पता है कि क्लासिफिकेशन जो है it's very complex and classification is not a single step process कि एक ऑर्गेनिज्म है उसे एक पर्टिकुलर कैटेगरी में डाल दिया, ऐसा नहीं होता। मल्टीपल कैटेगरीज आपको यहां पर बनानी पड़ती है, राइट। तो मल्टीपल रैंक्स या मल्टीपल कैटेगरीज जो है हर स्टेप पर आपको मिलेंगी और आपको ऑर्गेनिज्म की वो जगह जस्टिफाई करनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एक रेफरेंस लूं एनिमल्स का और एनिमल्स में भी अगर मैं एक रेफरेंस लूं ह्यूमन बीइंग का, तो आप यहां पर नोटिस करोगे कि ह्यूमन बीइंग में अलग-अलग कैटेगरीज आपको बनानी पड़ेंगी। जैसे स्पीसीज है, जीनस है, फैमिली है, ऑर्डर है, क्लास है, फाइलम है एंड किंगडम है। क्या क्या बना मेरे दोस्त यहां पे? Species, genus, family, order, class, phylum, kingdom. अब इसको आप एक स्टेप में तो नहीं डाल पाओगे हर कैटेगरी के अंदर, हर कैटेगरी के लिए अलग स्टेप लगेगा। तो सबसे पहले आप ह्यूमन बीइंग की किंगडम बताओगे, भाई किंगडम कौन सी है? ह्यूमंस, एनिमल्स है, तो किंगडम आपकी एनिमेलिया हो गई। पहले स्टेप में हमने इसकी किंगडम को डिफाइन किया क्योंकि वो डिफाइन करना सबसे आसान है। आप किसी भी चीज को देख के महज बता सकते हो कि वो प्लांट है या एनिमल, तो आपने एनिमल देख लिया। फिर आपने देखा मेरे भाई कि यहां पर जो है नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, dorsal hollow nerve cord present है, तो आपने देखा कि फाइलम कॉर्डेटा के अंदर जो है ह्यूमन बीइंग आ रहे हैं क्योंकि ये आपके नोटोकॉर्ड पोजेस करते हैं, तो फाइलम आपने कॉर्डेटा लिख दी। फिर आपने देखा कि यार ये जो है क्लास मैमेलिया के मेंबर है। अब मैमेलिया क्लास के मेंबर्स की कुछ खास विशेषताएं हैं, जैसे इनमें एक्सटर्नल बॉडी हेयर्स होते हैं, एक्सटर्नल ईयर पिन्ना होते हैं, डायफ्राम प्रेजेंट होता है। तो आपने देखकर बता दिया कि भाई ह्यूमन बींग्स जो है इनमें मैमल के कैरेक्टर हैं, तो ये मैमेलिया के अंदर आएंगे। ऑर्डर जो है, अब ये प्राइमेट्स हैं तो इन्हें क्या बोलोगे आप, ऑर्डर प्राइमेटा का मेंबर बोलोगे। फिर फैमिली अगर आप देखोगे तो ह्यूमंस की जो फैमिली है इसका नाम है होमिनिडी। तो अगले स्टेप में आपने इसकी फैमिली डिफाइन करी जिसके एंड में यूजुअली एई सफिक्स लगता है। फिर जीनस की आप बात करोगे और स्पीसीज की, तो ह्यूमन का जो साइंटिफिक नेम है वही जीनस और स्पीसीज होता है, तो आप क्या लिखोगे यहां पर, होमो अंडरलाइन कर देता हूं हैंड रिटन है तो, और सेपियंस अंडरलाइन कर देता हूं हैंड रिटन है तो। यानी क्या ये एक स्टेप का प्रोसेस है? नहीं, मल्टीपल स्टेप्स है। और ये तो सात ऑब्लिगेट कैटेगरीज हैं, यानी कंपलसरी कैटेगरीज है। टेक्सोनॉमी में देर आर वेरियस कैटेगरीज। तो ये जो सात होती हैं जो आप लिखते हो, species, genus, family, order, class, phylum, kingdom, ये सात ऑब्लिगेट यानी कंपलसरी कैटेगरीज होती हैं। इसके अलावा और भी कैटेगरीज होती हैं, जैसे फैमिली के नीचे आ सकती है आपकी सब फैमिली, है ना, और देन आपका ऑर्डर के बाद आ सकता है आपका सब ऑर्डर, सुपर क्लास आ सकती है, सब फाइलम आ सकती है, एंड सो ऑन। तो मल्टीपल बीच में भी आपकी चीजें पाई जा सकती हैं। जैसे जीनस और फैमिली के बीच में एक चीज आती है जिसको आप क्या कहते हो, जिसको आप कहते हो ट्राइब। सो किसी किसी ऑर्गेनिज्म में हो सकता है ये ट्राइब भी आपसे पूछा जाए, पीवाईक्यूज के अंदर यूजुअली ये पूछा जाता है, ठीक है। तो ह्यूमन बीइंग को जैसे आपने क्लासिफाई किया अलग अलग रैंक्स में, तो हर रैंक जो है एक स्टेप है और आपको उसमें ह्यूमन बीइंग को कहीं ना कहीं किसी ना किसी कैटेगरी में प्लेस करना ही पड़ेगा। तो इन सारी कैटेगरीज को हम टेक्सा बोलते हैं। स्पीसीज भी अपने आप में एक टेक्सा है पर छोटे लेवल की, उससे बड़ी टेक्सा है जीनस, उससे बड़ी टेक्सा है फैमिली, फिर ऑर्डर, फिर क्लास, फिर फाइलम और सबसे बड़ी टेक्सा है किंगडम। इसीलिए कहा जाता है मेरे दोस्त कि classification is not a single step process, but इसमें एक हायरार्की ऑफ स्टेप्स आपको चाहिए रहती है। हर स्टेप को आप रैंक या कैटेगरी बोलते हो। ये जो हायरार्की है जो यहां पर बनती है, इसको हम लोग एक और बार लिख लेते हैं। हायरार्की का मतलब क्या होता है? Arrangement of anything, arrangement of anything in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। आपको ये मेंशन करना पड़ेगा कि ऑर्डर जो है वो आपका असेंडिंग है या डिसेंडिंग है, ये आपको मेंशन करना पड़ेगा। जैसे अगर आप अल्फाबेट लिखते हो ए टू जेड तो वो भी एक हायरार्की है, और वहीं अगर आप अल्फाबेट लिखते हो जेड टू ए तो ये भी एक हायरार्की है। वहीं पर अगर आप काउंटिंग लिखते हो वन टू हंड्रेड, ये भी एक हायरार्की है, और वहीं पर अगर आप उल्टी काउंटिंग लिखते हो, उल्टी गिनती गिनते हो हंड्रेड टू वन, ये भी एक हायरार्की है। तो सिमिलरली यहां पर अगर आप देखोगे तो स्पीसीज टू जीनस भी आप हायरार्की लिख सकते हो, species, genus, family, order, क्लास, फाइलम जिसको प्लांट्स में डिवीजन कहा जाता है, एंड किंगडम। आप अगर इस हायरार्की को चाहो तो बेसिक टू एडवांस लेवल भी ले जा सकते हो, यानी स्पीसीज टू किंगडम तक भी ले जा सकते हो, और अगर आप चाहो तो इसे किंगडम टू स्पीसीज लेवल पर भी वापस ला सकते हो। दोनों की दोनों चीजें आपकी हायरार्की में ही काउंट होंगी। अब ये जो रैंक है और ये जो कैटेगरी है, इसको हम और क्या-क्या बोल रहे थे? इस रैंक और कैटेगरी को हम लोग और क्या-क्या बोल रहे थे टैक्सोनॉमी में? टैक्सा बोल रहे थे, हम यूनिट बोल रहे थे, हम ग्रुप बोल रहे थे। कोई भी आपका शब्द मिल जाए आपको, सबका मतलब एक ही है। यहां पर एक बहुत इंटरेस्टिंग बात कही गई है एनसीईआरटी में, which is very very important, इसे मैं स्टार मार्क कर देता हूं। यहां पर बोला गया है कि ये जो टैक्सोनॉमिक ग्रुप्स हैं या जो Taxonomic Categories हैं, these are distinct biological entities, not only morphological aggregates. यानी ऐसा नहीं है कि किसी ऑर्गेनिज्म की सिर्फ मॉर्फोलॉजी देख के उसे किसी कैटेगरी में प्लेस कर दिया गया। यानी ऐसा नहीं है कि दो ऑर्गेनिज्म सिर्फ दिखने में सेम है इसीलिए उन्हें एक कैटेगरी में डाला गया। ये डिस्टिंक्ट बायोलॉजिकल एंटिटीज हैं, हर स्पीसीज की अपनी कुछ विशेषताएं हैं, अपनी कुछ खास बातें हैं, उनको आपको नोटिस करना है और तभी आप कोई फैसला ले पाओगे कि इसे एक्चुअल में हमें किस कैटेगरी में डालना चाहिए। तो आप यहां पर क्या लिख सकते हो, इस लाइन से हमें क्या पता लगा, not only morphology is considered, not only morphology is considered in classification, many other characters are taken into account, many other characters are taken into account, है ना। ये बात आपकी यहां पर हो जाती है। अब देखिए Taxonomic Categories के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो सारी कैटेगरीज को हम लोग स्पीसीज टू किंगडम एक बार अरेंज कर लेते हैं। तो सबसे बेसिक लेवल जो है, है ना, सबसे बेसिक लेवल जो है ये आपका क्या हो जाएगा, स्पीसीज। क्यों? क्योंकि स्पीसीज में ऐसे ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं जो कि फंडामेंटली सिमिलर हो, आपको पता है अच्छे तरीके से। जैसे समझ लीजिए हम होमो सेपियंस की ही बात करते हैं, तो इसमें सारे के सारे ह्यूमन बींग्स पाए जाएंगे, तो फंडामेंटल सिमिलैरिटीज हर ह्यूमन बीइंग के अंदर होंगी। जो चीजें आप में हैं वही चीजें मुझ में हैं, दो हाथ हैं, दो पैर हैं, दो आंखें हैं, एक नाक है, है ना, बत्तीस दांत होंगे मैच्योरिटी पे, दो सौ छह हड्डियां होंगी, सेम नंबर ऑफ मसल्स हैं, सेम तरीके का मेटाबॉलिज्म है, सेम तरीके की फिजियोलॉजी है, सेम तरीके की एनाटॉमी है। भाई इसीलिए तो डॉक्टर एक पेशेंट की बॉडी पढ़ता है, किताब में जो स्टैंडर्ड पेशेंट की बॉडी ली हुई है उसको हम पढ़ते हैं किताबों में, और उसी से सीखकर हम बाकी पेशेंट्स को भी ट्रीट कर सकते हैं। अगर हर पेशेंट अलग-अलग होता ह्यूमंस के केस में तो, तो कभी ट्रीट ही नहीं कर पाते, हर पेशेंट यूनिक होता और उसे नए तरीके से हमें पढ़ना होता।
है ना। तो फंडामेंटली सिमिलर ऑर्गेनिजम्स यहां पर पाए जाते हैं, यानी इन ऑर्गेनिजम्स में सिमिलैरिटी मैक्सिमम होती है, सिमिलैरिटी मैक्सिमम होती है। वहीं पर आप ऊपर चढ़ते जाओगे, genus, family, order, class, phylum, division. Division एक वर्ड है जो कि प्लांट्स में इस्तेमाल किया जाता है, फाइलम यूजुअली एनिमल्स में इस्तेमाल किया जाता है बाय कन्वेंशन स्टार्टिंग से ही। और किंगडम जो है, जो आपकी लार्जेस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी मानी जाती है, और एक किंगडम में अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं, तो इसमें सिमिलैरिटीज मिनिमम होती हैं। जैसे एक किंगडम है किंगडम एनिमेलिया, यानी एनिमल्स की किंगडम। अब उसमें मेंढक भी आ रहा है, आप भी आ रहे हो, गधा भी आ रहा है, घोड़ा भी आ रहा है, बंदर भी आ रहा है, और छोटे-छोटे एनिमल्स भी आ रहे हैं, लीच भी आ रहा है, टेप वॉर्म भी आ रहा है, छोटा स्पंज है जिससे तुम बॉडी रगड़ रगड़ के नहाते हो। लक्स के एड में देखा है, कटरीना कैफ जो है एक स्पंज लेके नहा रही होती है ना, दिखता है हाथ में एक स्पंज आता है, उसमें फिर सोप जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती है। सो जो स्पंज है मेरे दोस्त, वो एक एनिमल है, इट्स अ पॉरीफेरन। तो वो जो स्पंज जिससे तुम नहा रहे हो वो भी एनिमल है, और तुम जो नहा रहे हो तुम भी एनिमल हो, यानी कि बहुत डिफरेंट तरीके के ऑर्गेनिज्म से किंगडम में पाए जा सकते हैं। तो यहां पे सिमिलैरिटीज आपकी मिनिमम है, इसमें सिमिलैरिटीज आपकी मिनिमम है। तो यूजुअली क्या कहा जाता है, यहां पर आप देखो कि सीक्वेंस क्या होगा। अगर आप स्पीसीज टू किंगडम जाते हो तो स्पीसीज टू किंगडम अगर जाओगे तो आपको पता है स्पीसीज में मैक्सिमम सिमिलैरिटी है, किंगडम्स में मिनिमम सिमिलैरिटी है, तो क्या होगा, सिमिलैरिटीज डिक्रीज करेंगी इस पर्टिकुलर ऑर्डर के अंदर, सिमिलैरिटीज विल डिक्रीज। और वहीं पर अगर आप उल्टा चलते हो, आप किंगडम जहां पर सबसे कम सिमिलैरिटी थी वहां से जाओगे टू स्पीसीज, तो आपको सिमिलैरिटीज इंक्रीज देखने को मिलेंगे, तो आपको सिमिलैरिटीज इंक्रीज देखने को मिल जाती है, राइट। और इन सारी कैटेगरीज की डेफिनेशन क्या होगी, है ना। कॉमन कैरेक्टर्स तो आपको पता लग गया कब इंक्रीज होंगे कब डिक्रीज होंगे। So this is a very important point, है ना। इन दो पॉइंट्स को हमेशा याद रखना है, याद तो क्या ही रखना है, समझ में ही आ गए होंगे। डेफिनेशन क्या होती है स्पीसीज की? स्पीसीज की डेफिनेशन हमें पता है, बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज से भी हमें पता है कि दो ऑर्गेनिज्म अगर साथ में सेक्स करके बच्चा पैदा कर रहे हैं जो कि फर्टाइल है, इसका मतलब दोनों पेरेंट सेम स्पीसीज के थे, यानी सेम स्पीसीज के इंडिविजुअल साथ में सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करके फर्टाइल ऑफस्प्रिंग को गिव राइज कर सकते हैं। That's a species according to biological concept. इसके अलावा ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें फंडामेंटल सिमिलैरिटी है वो सेम स्पीसीज में बिलोंग करेंगे, ये भी हमें पता है। अब जीनस की डेफिनेशन क्या होगी अगर हमें लिखना हो तो, जो मिलती जुलती स्पीसीज है वो आगे चल के जीनस बनाएंगे, यानी जीनस क्या है, a group of related species. पिछली कैटेगरी का नाम लिख दो, A group of related species. Family क्या है? A group of related genus, है ना। अब जो मिलते जुलते जीनस होंगे वो और बड़ी कैटेगरी बनाएंगे, दैट इज फैमिली। ऑर्डर क्या है? A group of related families and so on. ऐसे आप आगे और भी लिख सकते हो, जैसे क्लासेस में आप क्या लिखोगे? A group of related orders. Phylum में क्या लिखोगे? A group of related classes. Kingdom में क्या लिखोगे? A group of related phylums. ये इनकी डेफिनेशन हो जाएंगी, तो याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इससे पहले वाली छोटी कैटेगरी का नाम हमें लिख देना है। अब देखते हैं स्पीसीज क्या होती है। तो स्पीसीज एक ऐसी कैटेगरी है, एक ऐसी टैक्सोनॉमिक कैटेगरी है जिसमें ऑर्गेनिजम्स हैं विद फंडामेंटल सिमिलैरिटीज, यानी सारी बेसिक चीजें, यानी मॉर्फोलॉजी बाहर का स्ट्रक्चर, एनाटॉमी अंदर का स्ट्रक्चर, फिजियोलॉजी यानी बॉडी रिएक्शंस, मेटाबॉलिज्म, सारी की सारी चीजें आपकी क्या है? सेम है, आर सिमिलर, आर सिमिलर। स्पीसीज जो है ये बेसिकली क्या होती है? सबसे बेसिक यूनिट होती है ऑफ टेक्सोनॉमी, सबसे बेसिक यूनिट इन्हें कहा जाता है, है ना, या सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट इन्हें कहा जाता है। ऑलराइट, तो एक स्पीसीज और दूसरी स्पीसीज अगर दिखने में भी अलग है तो आपको पता लग जाएगा दे आर डिफरेंट स्पीसीज, है ना, क्योंकि अगर वो सेम स्पीसीज के दोनों ऑर्गेनिजम्स होते तो वो दिखने में भी एकदम सेम सेम होते, फंडामेंटल सिमिलैरिटीज तो होंगी। अगर वो दिखने में भी अलग अलग है तो आपको पता लग जाएगा that they are different species. For example यहां पर काफी सारे साइंटिफिक नाम ले लो, साइंटिफिक नाम के सेकंड पोजीशन पर जो भी चीज लगती है that is species. For example Homo sapiens, Homo sapiens, तो होमो सेपियंस में जो सेपियन है दैट बिकम्स अ स्पीसीज। यहां पर अगर आप टाइगर का साइंटिफिक नाम देखो तो it becomes Panthera tigris, Panthera tigris. तो यहां पर टिग्रिस क्या है? स्पीसीज है। या अगर आप आलू का नाम लो सोलेनम ट्यूबरोसम, सोलेनम ट्यूबरोसम, तो यहां पे ट्यूबरोसम क्या हो जाएगा? स्पीसीज हो जाएगी। और यहां पर जीनस कौन कौन से हैं? होमो, पैंथेरा, सोलेनम, ये क्या हो जाएंगे? आपके जीनस हो जाएंगे। ऑलराइट, तो स्पीसीज के ये एग्जांपल्स हैं। जीनस की अगर आप बात देखो तो यहां पर एनसीईआरटी में एक थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स लाइन लिखी हुई है, इसको थोड़ी आसानी से मैं आपको समझाऊंगा। जीनस में कहा गया है it comprise of a group of related species. ये बात तो हमें पता है कि जीनस मतलब जो रिलेटेड स्पीसीज है मिलती जुलती, वो आगे चल के एक बड़ी कैटेगरी में जाएंगे जिसे हम जीनस बोलेंगे, which has more characters in common in comparison to species of other genera. यानी लेट्स से ये आपका एक जेनेरा है, इसका नाम है जीनस वन, है ना। और ये आपका एक और जेनेरा है, इसका नाम है जीनस टू, इसका नाम है जीनस टू। अब यहां पर आपकी स्पीसीज है species A, species B, species C, है ना। ये ए बी सी जो लिखा हुआ है क्या है आपकी स्पीसीज है, ये आपकी स्पीसीज है। और यहां पर क्या है डी और ई। अब आप बताओ कि A will be more similar to, A will be, question है ये, A will be more similar to, A किससे ज्यादा सिमिलर होगा, बी से या ई से? क्या वो बी से ज्यादा सिमिलर होगा या वो ई से ज्यादा सिमिलर होगा? बताओ यहां पे आंसर। आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? हम सबको पता है कि ए जो है ये आपका बी से ज्यादा सिमिलर होगा, ई तो आपका दूसरे जीनस के अंदर प्रेजेंट है, है ना भाई। ए बी और सी सेम जीनस में क्यों है? क्योंकि इनमें कुछ सिमिलैरिटीज थी। तो आपका ए जो है वो बी से ज्यादा सिमिलर होगा, ई से कम सिमिलर होगा, जाहिर सी बात है, हमें पता लग गई ये चीज, right. This is the thing, this is the key my friends, है ना। तो यहां पर हमें क्या पता लगा कि जो स्पीसीज है एक जीनस की वो आपस में ज्यादा सिमिलर होंगी as compare to genus of other, you know, species of other genus. तो यहीं पर ऊपर ये बात लिखी हुई है, comprise of a group of related species, यानी जीनस में रिलेटेड स्पीसीज होती है, ये बात यहां तक क्लियर है, which has more characters in common, यानी एक जीनस में जो स्पीसीज है उनमें ज्यादा कॉमन कैरेक्टर्स होंगे in comparison to species of other genera. यानी ई जो है ये स्पीसीज तो है लेकिन दूसरे जीनस की, जीनस नंबर टू की, तो इससे कम सिमिलर है आपका ए, लेकिन ए और बी तो सेम जीनस के अंदर है, तो ज्यादा सिमिलैरिटीज यहां पर देखने को हमें मिलती है। अब देखो काफी सारे ऐसे जीनस होते हैं जिनमें सिंगल स्पीसीज होती है, काफी छोटे जीनस इन्हें कहा जाता है, और काफी जीनस ऐसे होते हैं जिनमें मल्टीपल स्पीसीज आपकी होती है। फॉर एग्जाम्पल सोलेनम। अब सोलेनम जो है यहां पर और भी आपकी स्पीसीज पाई जा सकती है, है ना। सोलेनम तो एक जीनस है, तो क्या हो जाएगा सोलेनम ट्यूबेरोसम। सोलेनम ट्यूबरोसम क्या हो गया आपका, आलू हो गया, है ना, सोलेनम ट्यूबरोसम, है ना। सोलेनम मेलोनजीना, सोलेनम मेलोनजीना क्या हो गया, ये बैंगन हो गया, ब्रिंजल हो गया, सोलेनम मेलोनजीना। सोलेनम निग्रम क्या हो गया मेरे भाई, मकई हो गई, सोलेनम निग्रम मकई हो गई, है ना। तो यहां पर इस जीनस को क्या कहा जाता है, सोलेनम को पॉलीटिपिक जीनस कहा जाता है, polytypic genus. Why? Because it contains more than one species. Similarly Panthera का अगर आप यहां पर एग्जांपल देखोगे तो पैंथेरा जीनस जो है इसमें क्या-क्या देखने को मिलेगा आपका, टाइगर देखने को मिलेगा, जैसे पैंथेरा टिग्रिस तो टाइगर हो गया, पैंथेरा लियो दैट इज आपका लायन हो गया, एंड पैंथेरा पार्डस, That is your leopard हो गया, है ना, ये आपका लियोपर्ड हो गया। तो यहां पर जो पेंथेरा है ये भी क्या है आपका पॉलीटिपिक जीनस हो जाएगा, इसमें भी मल्टीपल स्पीसीज आपको देखने को मिल रही है। लेकिन अगर आप ह्यूमंस की बात करें तो होमो सेपियंस का जो होमो है इट्स अ मोनोटिपिक जीनस, उसके अंदर एक ही स्पीसीज है सिर्फ सेपियंस, है ना। तो होमो सेपियंस के अंदर ये जो होमो है, ये जो जीनस है, इट इज मोनोटिपिक जीनस, है ना, इसमें सिर्फ एक ही स्पीसीज पाई जाती है जिसका नाम क्या है, सेपियंस। मोनोटिपिक जीनस आपका इसे कहा जाता है, राइट। अब एक जीनस है that is called as Felis, जिसमें कैट्स आती है। तो कहा जाता है बिल्ली शेर से बहुत ज्यादा रिलेटेड है, लेकिन आप देखोगे कि इनका जीनस भी सेम नहीं है। जहां शेर का जो जीनस है वो पेंथेरा है, टाइगर का जो जीनस है पेंथेरा है, वहीं आपका कैट का जीनस फेलिस है। यानी ये सेम फैमिली के हैं पर सेम जीनस के नहीं है, इनमें थोड़ी बहुत आपकी सिमिलैरिटीज हैं बट डिसिमिलैरिटीज भी अच्छी खासी देखने को हमें मिल सकती है। आगे बात करते हैं फैमिली की। It is characterized on the basis of both vegetative and reproductive features in case of plant. Vegetative features मतलब जो भी एक प्लांट के वेजिटेटिव कैरेक्टर्स हैं कि एक प्लांट के अंदर लीफ कैसी है, उनका विनेशन कैसा है, पत्तियों का साइज कैसा है, स्टेम कैसी है, रूट कैसी है, उस बारे में भी चर्चा करी जा सकती है for you know classifying them. और रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स की भी बात करी जा सकती है, यानी फ्लावर्स की भी बात करी जा सकती है इन्हें एक पर्टिकुलर फैमिली में रखने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप सोलेनेसी की बात करें तो सोलेनेसी जो फैमिली है इसके एंड में एई आता है एज अ सफिक्स, है ना। तो सोलेनेसी जो फैमिली है यहां पर आपको क्या देखने को मिलता है दोस्त, इसमें आपका जो जीनस था सोलेनम, जिसमें आलू, मकई, आपका बैंगन ये सब मौजूद था, सोलेनम जो है ये यहां पर पाया जा रहा है, पेट्यूनिया आपका पाया जा रहा है एंड दतूरा आपका पाया जा रहा है सेम फैमिली के अंदर। सोलेनम, पेट्यूनिया, दतूरा यानी एसपीडी यहां पर पाया जा रहा है, पावर रेंजर एसपीडी आपको यहां पर देखने को मिल रहे हैं सोलेनेसी के अंदर। और फेलिडी के अंदर क्या है, अब नाम क्या है फेलिडी, तो पहला इसमें जो जीनस आया ये किसका जीनस आएगा, फेलिस का यानी कैट का जीनस आएगा, प्लस यहां पर कौन सा जीनस आएगा आपका टाइगर का यानी पेंथेरा जीनस आ जाएगा। यानी अब जो बिल्ली और शेर है इसका जीनस अलग अलग था लेकिन इनकी फैमिली सेम हो गई। और डॉग की जो फैमिली है ये अभी भी अलग है, कैनिडी फैमिली से बिलोंग करता है dog, so Canidae is dogs family, वो अभी भी अलग है, यानी बिल्ली और कुत्ते में भी अच्छे खासे डिफरेंसेस हैं।
राइट। तो इनकी फैमिली क्या है आपकी डिफरेंट हो जाएगी। ऑलराइट, अब फैमिली के आगे अगर आप चलोगे तो आपको देखने को मिलेगा ऑर्डर। ऑर्डर और उससे आगे की जो Taxonomic Categories है, है ना, जैसे क्लास, फाइलम, किंगडम, इन सबको आप एग्रीगेट कैरेक्टर्स के माध्यम से देखते हो। इन्हें आप देखते हो on the basis of aggregate of characters. यानी कि पहले हम ये बोल रहे थे कि किसमें कितनी सिमिलैरिटीज हैं, क्योंकि स्पीसीज में अच्छी खासी सिमिलैरिटीज थी, जीनस में थोड़ी सिमिलैरिटीज कम हुई, फैमिली में थोड़ी और कम हुई, पर तब भी सिमिलैरिटीज अच्छी खासी थी कि हम दो ऑर्गेनिजम्स को कंपेयर कर पाए। अब हम देखते हैं कि एग्रीगेट कैरेक्टर्स यानी एवरेज कैरेक्टर्स किसमें ज्यादा है। समझ लो एक प्लांट है और दूसरा प्लांट है, उसमें 100 कैरेक्टर्स है। अब हम ये नहीं देखेंगे इसके कौन-कौन से कैरेक्टर सिमिलर है, हम एवरेज देख लेंगे कि अरे यार 50 कैरेक्टर सिमिलर है, चलो यार इनका सिमिलैरिटी इंडेक्स ठीक है, इन्हें सेम ऑर्डर के अंदर डाल देते हैं। या 70 कैरेक्टर्स मिल रहे हैं और अच्छी बात है यार, इन्हें सेम ऑर्डर में डाल देते हैं। तो अब हम एग्रीगेट यानी एवरेज ऑफ कैरेक्टर्स देखेंगे, टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स में से कितने कैरेक्टर्स आपके जो है हमें देखने को मिल रहे हैं, राइट। और ये सेम टेक्निक इस्तेमाल होगी आगे की भी हायर Taxonomic Categories के लिए, यानी क्लास, फाइलम और किंगडम के लिए आपकी यही चीजें डिफाइन होंगी, है ना। यहां पर देखो एक ऑर्डर आता है कॉल्ड पॉलीमोनियल्स, है ना। पॉलीमोनियल्स जो है फ्लोरल कैरेक्टर यानी फ्लावर के कैरेक्टर के बेसिस पर आपका कौन-कौन सी फैमिलीज को इनकॉर्पोरेट करता है। यहां पर ट्रिक है पीसीएस। पीसीएस में पी का मतलब क्या है आपका ऑर्डर पॉलीमोनियल्स। पॉलीमोनियल्स में आता क्या क्या है, आपकी एक फैमिली आएगी सोलेनेसी, जिसके बारे में हमने अभी पढ़ा था। सोलेनेसी के अंदर क्या थे, सोलेनम, पेटूनिया, धतूरिया, धतूरा, और आपका क्या आएगा कन्वल्वेसी, है ना, और आएगा आपका कन्वल्वेसी। तो ये देखो फैमिली के एंड में ए ही आता है, है ना, कन्वल्वेसी, सोलेनेसी, और ऑर्डर के एंड में प्लांट के केस में क्या आता है, एल्स आता है, है ना, पॉलीमोनियल्स। ऑलराइट, कार्निवोरा जो है इसमें क्या आएगी, डॉग की फैमिली और कैट की फैमिली अब साथ हो जाएगी, यानी कैनिडी जो डॉग की फैमिली है और फेलिडी जो कैट की फैमिली है, जिसमें टाइगर वगैरह भी सब थे, लेपर्ड वगैरह भी सब थे, वो भी साथ अब आ जाएंगी। यानी अब और डिफरेंसेस बढ़ चुके हैं तो और ऑर्गेनिज्म सेम कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे। क्लास की अगर आप बात करो तो आपको मैमल्स देखने को मिलते हैं यहां पर, मैमेलिया के अंदर क्या-क्या यहां पर इंपॉर्टेंट चीजें आप देखोगे मैमेलिया के अंदर। पहली इंपॉर्टेंट चीज जिसपे नाम रखा गया है Mammalia, that is mammary glands आपके प्रेजेंट है। मेल्स के अंदर भी होंगे बट फंक्शनल नहीं होंगे, फीमेल के अंदर फंक्शनल होते हैं, लैक्टेशन का यानी दूध पिलाने का काम करते हैं to the young ones. Diaphragm यहां पर अवेलेबल होगा।
डायफ्राम यहां पर अवेलेबल होगा। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो आपके एक्सटर्नल बॉडी हेयर्स अवेलेबल होंगे एंड सो ऑन। काफी सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो आप आगे चल के एनिमल किंगडम के अंदर पढ़ोगे। एक्सटर्नल बॉडी हेयर्स आपके यहां पर पाए जाते हैं। ऑलराइट, तो मैमेलिया के अंदर ये सारे के सारे फीचर्स आते हैं। तो पहले जो आपका ऑर्डर था जो अभी हमने लास्ट देखा, कौन सा था मेरे दोस्त? वो कार्निवोरा, है ना। तो कार्निवोरा के साथ अब हमने ऐड कर दिया प्राइमेटा, जिसमें मंकी आ जाएगा, ह्यूमंस आ जाएगा, गिबन आ जाएगा, एप्स आ जाएंगे, है ना। तो ये मिलकर के क्या बनाते हैं, अब मैमेलिया बनाते हैं। और भी आपकी ऑर्डर्स आ सकते हैं इसके अंदर, बट ये दो जो है हम रेफरेंस के लिए ले रहे हैं कि अब ये मैमेलिया क्लास बना लेंगे। क्लास के बाद आती है फाइलम, जिसको प्लांट्स के केस में डिवीजन भी कहते हैं, called division in plants, called division in plants. जैसे कॉर्डेटा, अब कॉर्डेटा में एक जो मेन वर्ड आता है ये क्या है? कॉर्ड। तो यहां पर क्या होता है, नोटोकॉर्ड एब्सेंट होती है कॉर्डेट्स के, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है कॉर्डेट्स के अंदर, है ना। और डॉर्सल हॉलो न्यूरल कॉर्ड होती है, यानी डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड आपकी प्रेजेंट होती है, नर्व कॉर्ड आपकी प्रेजेंट होती है। पोस्ट एनल टेल आपकी प्रेजेंट होती है, यानी एनस के पीछे आपकी टेल पाई जाती है, पोस्ट एनल टेल प्रेजेंट होती है। और फेरेंजियल गिल स्लिट्स आपकी प्रेजेंट होती है, फेरेंजियल गिल स्लिट्स आपकी प्रेजेंट होती है। लाइफ के किसी भी फेज के अंदर ये चारों कैरेक्टर्स अगर हैं तो उसे आप कॉर्डेट कहोगे। कॉर्डेट के अंदर काफी अलग-अलग प्रकार के ऑर्गेनिजम्स जो हैं आपके पाए जाते हैं। जैसे कॉर्डेट के अंदर आपकी फिशेस भी आ गई, आपके जो मैमल्स थे वो भी आ गए, आपके एम्फीबियंस भी आ गए, है ना, आपके रेप्टाइल्स भी आ गए, आपके रेप्टाइल्स भी आ गए, आपके बर्ड्स भी आ गए, यानी एव्स भी आ गए। तो ये सारी चीजें मिलकर के क्या बनाती हैं, कॉर्डेट बनाती हैं। इसके अलावा और भी चीजें आपके यहां पर हो सकती हैं। एंड सबसे बड़ी जो कैटेगरी है, highest category, that is called as kingdom. तो पांच ही किंगडम्स आपकी दुनिया भर में मौजूद हैं अभी तक R H Whittaker system of classification के हिसाब से। आर एच विटेकर साहब ने बताया था कि भाई टोटल आपकी पांच किंगडम मौजूद है। एनिमल्स जो हैं सारे वो एनिमेलिया किंगडम में आते हैं। एक सीक्वेंस में अगर हम चलें तो सबसे लोअर जो ऑर्गेनिजम्स है बैक्टीरिया वगैरह वो मोनेरा में आते हैं। उसके अलावा यूनिसेलुलर यूकैरियोट जो है ये आपके किस में आते हैं, प्रोटिस्टा में आते हैं। इसके अलावा अगर आप देखोगे फंगस आपका फंजाई जो है यहां पर अवेलेबल रहता है, प्लांटे जो आपके प्लांट्स में आते हैं, एंड एनिमल्स जिसमें आपके सारे के सारे एनिमल्स होंगे। तो ये पांच किंगडम्स आपकी होती हैं। हर किंगडम के बारे में हमें आगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर पढ़ना है। जैसे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अंदर आप लोग पढ़ेंगे मोनेरा के बारे में, आप लोग पढ़ेंगे प्रोटिस्टा के बारे में, आप लोग पढ़ेंगे फंगस के बारे में। और उसके बाद इस यूनिट का थर्ड और फोर्थ जो चैप्टर है वो डेडिकेटेड है प्लांट और एनिमल किंगडम के लिए। तो थर्ड चैप्टर में आप पूरा का पूरा किंगडम प्लांट ही पढ़ते हो, और फिफ्थ, फोर्थ चैप्टर में सॉरी आप फिफ्थ किंगडम के बारे में पढ़ते हो, दैट इज किंगडम एनिमेलिया। तो पूरी की पूरी यूनिट आपकी क्या कहलाती है, सिस्टमैटिक्स कहलाती है। अब ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी का टेबल है। यहां पर आपको कुछ ऑर्गेनिजम्स के सारे के सारे यू नो आपके टैक्सा याद करने हैं। जैसे कि अगर आप ह्यूमन का देखेंगे तो ह्यूमन का नाम क्या है, होमो सेपियंस, तो जीनस क्या हो गया होमो, और स्पीसीज क्या हो गई सेपियंस। अब होमो से मिलता जुलता नाम क्या है फैमिली में, होमो से मिलता जुलता नाम है होमिनिडी, तो एंड में ए ही आ जाएगा, दैट विल बिकम फैमिली। हम प्राइमेट्स हैं तो हमारा याद करने की जरूरत नहीं है, हम प्राइमेट्स हैं, हमारे अंदर क्या होती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है। हम मैमल हैं ये बात भी हमें पता है, और हम नोटोकॉर्ड पोजेस करते हैं, हम कॉर्डेटा के मेंबर हैं, किंगडम एनिमेलिया के मेंबर हैं, ये सारी बातें हमें पता है, तो याद करने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाउस फ्लाई का याद करना पड़ेगा। हाउस फ्लाई घर में मिलती है यानी डोमेस्टिक होती है एक तरीके से देखा जाए तो, इसीलिए इसे मस्का डोमेस्टिका कहा जाता है। तो इसका जीनस हो गया मस्का, नाम में ही है, याद करने की जरूरत नहीं है। जैसे होमो का होमिनिडी थी फैमिली, ऐसे मस्का की मस्किडी हो गई फैमिली, याद करने की जरूरत नहीं है। आपको पता है हाउस फ्लाई इंसेक्ट है तो क्लास इंसेक्टा, और हर इंसेक्ट आर्थ्रोपोड है तो आपका डिवीजन या फाइलम जो है एनिमल्स के केस में आर्थ्रोपोडा हो गया, एनिमल ये होगा। आपको याद करनी है महज एक चीज, और वो ये है कि आपका यहां पर ऑर्डर हो जाएगा डिप्टेरा। सिर्फ एक बात याद करनी है और आपका सारा जो मस्का डोमेस्टिका का मेन चार्ट है ये खत्म हो जाए। मैंजीफेरा इंडिका यानी मैंगो का अगर आप देखोगे तो इसके लिए ट्रिक है पैड सेमी, है ना। मोहम्मद सामी जो है क्रिकेटर, इन्होंने पैड पहन लिया है बैटिंग करने के लिए। वैसे तो ये बॉलर है पर इन्होंने पैड पहन लिया है बैटिंग करने के लिए। तो इनका पी का मतलब है प्लांटे, यानी पहले तो ये प्लांट होंगे। ए का मतलब है एंजियोस्पर्म यानी फ्लावरिंग प्लांट होंगे, फ्लावर यहां पर पाए जाएंगे। डी का मतलब है डाइकॉट यानी डाइकॉटिलिडोनस प्लांट होगा। एस का मतलब है आपका सेपिंडेल्स, है ना। ए का मतलब क्या है एनाकार्डियसी। एम का मतलब और आई का मतलब क्या है, नाम ही है, दैट इज मैंजीफेरा इंडिका। तो ये जीनस और स्पीसीज हो जाएंगे। तो देखो प्लांट होगा, फिर ए का मतलब एंजियोस्पर्म फ्लावरिंग प्लांट, डी का मतलब डाइकॉट, एस ए एम आई का मतलब है सेपिंडेल्स, एनाकार्डियसी और आपका मैंजीफेरा इंडिका। ये हमने पैड सेमी ट्रिक से याद कर लिया। अब अगला जो है वीट का, यह हम मिलता जुलता ही बना लेंगे। इसमें सिर्फ एक वर्ड याद रखेंगे कि सुबह हम वीट का क्या खाते हैं, पोहा खाते हैं। ओके, वैसे राइस का बनता है बट हम याद करेंगे खाने की चीज है तो पोहा हम खाएंगे। तो इसकी फैमिली जो है वो पोहा से रिलेटेड हो जाएगी, पोएसी।
और इसका ऑर्डर जो है पोआ से रिलेटेड हो जाएगा पोएल्स, है ना। ये भी फ्लावरिंग प्लांट है, ये एंजियोस्पर्म में आएगा, डाइकॉट की जगह मोनोकॉट कर दो और नाम है इसका ट्रिटिकम एस्टिवम, तो जीनस आपका ट्रिटिकम हो जाएगा। ये सारा टेबल आपको याद हो जाना चाहिए, एक बार दोबारा से मैं रिवाइज करवा देता हूं। ह्यूमंस का हमें पता है यार, हम लोग प्राइमेट्स हैं, मैमल्स हैं, कॉर्डेट्स हैं। हमें सिर्फ हाउस फ्लाई में याद करना है कि डिप्टेरा इसका ऑर्डर होगा, ये इंसेक्ट है, आर्थ्रोपोड है, हमें पता है। मस्का डोमेस्टिका इसका नाम है, तो फैमिली मिलती जुलती हो जाएगी मस्का से मस्किडी। मैंजीफेरा इंडिका को हमने याद किया पैड सेमी से, यानी आपका P A D S A M I Plantae होगा, आपका एंजियोस्पर्म होगा, डाइकॉट होगा, सेपिंडेल्स, एनाकार्डियसी, मैंजीफेरा इंडिका। यहां पे वीट में क्या कर दो, सिर्फ पोआ वर्ड याद कर लो, तो पोआ से आपका पोआसी और पोएल्स हो जाएगा, डाइकॉट का मोनोकॉट करो और आपका पूरा टेबल क्रैक हो गया, पूरा टेबल क्रैक हो गया। ये आपका लेक्चर था। अब बात कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस की। पहला ही क्वेश्चन देखो, इससे मिलता जुलता आ गया है ना। मैच द कॉलम बता रखा है, फैमिली क्या है आपका, मस्की डी हो जाएगी, ए ही आ रहा है एंड में, तो फैमिली हो गई। ए का क्या हो गया, थ्री हो गया, ए का थ्री हो गया, यानी इन दोनों में से आंसर बचे हुए दोनों पे कांटा लगा देते हैं। ऑर्डर क्या है आपका, डिप्टेरा है, अभी याद करवाया था आपको, एक ही चीज याद कराई थी, ऑर्डर डिप्टेरा। तो बी का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, बी का वन हो जाएगा, ए आपका आंसर है। सी अगर आप देखो क्लास इंसेक्टा है, फाइलम आपका आर्थ्रोपोडा है, ये बात भी हमें पता है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, इसमें भी कोई दिक्कत आपकी नहीं है, तो ए आपका आंसर हो गया। The common characteristics between tomato and potato will be maximum at the level of their, यानी किस पर्टिकुलर टेक्सा पे टोमेटो और पोटैटो में मैक्सिमम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलेंगे। नाउ ये क्वेश्चन जो है काफी डिस्प्यूटेड है। अगर आप कुछ स्टैंडर्ड किताबों को देखोगे, मैं इनफैक्ट मेंशन भी करना चाहूंगा, अगर आप एमटीजी के सॉल्यूशंस देखोगे तो इसका आंसर क्या दे रखा है, इसका आंसर दे रखा है फैमिली। और वहां पर अगर आप पोटैटो का साइंटिफिक नाम देखोगे तो क्या है आपका, सोलेनम ट्यूबेरोसम। और अगर आप टोमेटो का साइंटिफिक नाम देखोगे तो आपका क्या है, लाइकोपर्सिकॉन एस्क्यूलेंटम। तो यहां पर क्या हुआ, इनकी फैमिली तो सेम है, दैट इज सोलेनेसी, लेकिन कहा गया है कि इनके नाम में अब देखो इनका जीनस और स्पीसीज तो अलग है, सोलेनम ट्यूबरोसम, लाइकोपर्सिकॉन एस्क्यूलेंटम, तो जीनस और स्पीसीज दोनों के अलग हैं, तो आंसर आना चाहिए फैमिली। लेकिन अगर आप असलियत में नाम सर्च करोगे, गूगल करोगे अगर आप टोमेटो के साइंटिफिक नाम का, तो वो क्या है, सोलेनम लाइकोपर्सिकॉन। तो यहां पर क्या हो गया, सोलेनम ट्यूबरोसम और सोलेनम लाइकोपर्सिकॉन, तो इन दोनों का क्या हो गया, जीनस सेम हो गया, इन दोनों का जीनस सेम हो गया। स्पीसीज अलग अलग है, जीनस सेम है। तो सेकंड सबसे जो आसपास की कैटेगरी है जिसमें अच्छे खासे आपको कॉमन कैरेक्टर्स देखने को मिल सकते हैं, दैट इज जीनस। तो एमटीजी में भी और काफी स्टैंडर्ड बुक्स में, क्योंकि यार एक दूसरे की टीप के बनाई होती हैं काफी सारी बुक्स, तो आपको हो सकता है यहां पे आंसर फैमिली देखने को मिले, बट करेक्ट कर लेना इसको, इसका करेक्ट आंसर जीनस होगा। This is very important question, but काफी मिसगाइडेड इसमें आंसर्स दिए हुए हैं काफी सारी बुक्स में, तो इसको एक बार चेक कर लेना। ऑलराइट, चलो इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या, जीनस।
Which one of the following organism is scientifically corrected named correct, uh, sorry correctly named correctly printed according to international nomenclature rules? Musca domestica लिखा तो ठीक है, कॉमन हाउस लिजार्ड, लिजार्ड नहीं है भाई आपका, ये क्या है, मक्खी है। प्लाज्मोडियम फैल्कीपेरम सही लिखा हुआ है। अब प्रोटोजोअन पैथोजन बिल्कुल ठीक है, मलेरिया कॉज करता है, सबसे सीरियस टाइप का जिसको मैलिग्नेंट मलेरिया कहा जाता है, फैल्कीपेरम ही कॉज करता है, इट इज आल्सो करेक्ट, ये बात आपकी करेक्ट है, बी आंसर हो जाएगा। बट आगे देख लेते हैं। फेलिस टिग्रिस, भाई पेंथेरा टिग्रिस होता है। E coli full name of Entamoeba coli, no it is Escherichia coli, it is Escherichia coli, तो ये बात भी आपकी गलत, तो बी ही आपका करेक्ट होता है जो हमने पहले ही निकाल लिया था। Which one of the following animal is correctly matched with its category, है ना। टाइगर जो है इसमें टिग्रिस क्या है, स्पीसीज है, पेंथेरा टिग्रिस स्पीसीज है, एकदम सही है, लिखा भी सही हुआ है, स्मॉल उसमें लिखा हुआ है। कटल फिश जो है मोलस्का है, क्लास है, तो यहां पर बाकी सारी चीजें वैसे गलत हो जाती है, है ना, देखने की कोई टेंशन ही नहीं है, राइट, क्योंकि मोलस्का जो है आपकी एक फाइलम है तो ये वैसे गलत हो जाएगा। प्राइमेटा जो है एक ऑर्डर है और मस्का जो है ये आपकी जीनस है, मस्का डोमेस्टिका, तो ये तीनों गलत हो जाएंगे। पहला आपका दैट इज टिग्रिस जो स्पीसीज है ये करेक्ट हो जाएगा। Species is considered as real basic unit of classification, basic unit of classification इसे कहा जाता है, एकदम सही है। Lowest unit of classification usually बोलना प्रेफर नहीं करते, स्मॉलेस्ट यूनिट बोल सकते हैं, लोएस्ट भी बोल सकते हैं, लेकिन बेसिक यूनिट जो है इट्स अ करेक्ट वर्ड, है ना, क्योंकि पीवाईक्यू में एक और बार ये सवाल पूछा गया है तो बेसिक यूनिट पे ठप्पा लग गया था उस टाइम के बाद से कि इसे बेसिक यूनिट ही बोला जाएगा, और बोलते भी वही है, हमने भी इसको बेसिक यूनिट ही लिखवाया है, है ना, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा, बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन इसे बोला जा सकता है। Which one of the following is less general in characters as compared to genus? Genus से लेस जनरल कौन है? डिवीजन में कम कैरेक्टर्स होंगे कॉमन, फैमिली में कम कैरेक्टर्स होंगे, क्लास में कम कैरेक्टर होंगे, स्पीसीज बचा सिर्फ, है ना। इसमें आपके अच्छे खासे जो है बढ़िया कैरेक्टर्स कॉमन देखने को मिल जाएंगे। टैक्सॉन जो है is the unit of a group of, है ना, टैक्सॉन किसे कहा जाता है भाई? ऑर्डर भी एक टैक्सॉन है, स्पीसीज भी टैक्सॉन है, जीन्स जो है ये टैक्सॉन नहीं है, लेकिन टैक्सोनॉमी की यूनिट इसे कहा जाता है, है ना। बाकी सारे भी टैक्सॉन है, ऑर्डर स्पीसीज भी टैक्सॉन है, बट टैक्सोनॉमी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो पूछा जो गया है वही हम बताएंगे। Sequence of taxonomic categories is, तो यहां पर देखो एक चीज नहीं ऐड करी गई है, ट्राइब। मैंने आपको कहां बताया था ट्राइब कहां आएगा, जीनस और फैमिली के बीच में, तो जीनस और फैमिली के बीच में ट्राइब यहां पे आ रहा है। और सीक्वेंस देख लो, species, genus, family, order, class, division और किंगडम अगर होता तो वो भी आ जाता, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। A group of plants और animal with similar traits of any rank, a group of plant और animal with similar traits of any rank, कोई भी रैंक हो सकती है तो उसे क्या बोलेंगे हम, टैक्सा बोलेंगे।
है ना। कोई भी रैंक है तो टैक्सॉन, कैटेगरी, ग्रुप ये सब बोलेंगे। स्पीसीज, ऑर्डर, जीनस में तो रैंक मेंशन कर दी गई है, तो एनी रैंक का यहां पर सवाल पूछा गया है, तो taxon would be the correct answer. A taxon is a group of related families, भाई ये भी टैक्सॉन है। Group of related species genus होगा, ये भी टैक्सॉन है। A type of living organism, ये टैक्सॉन नहीं है। A taxonomic group of any ranking, ये बात सही है, कोई भी रैंक हो उसे टैक्सॉन हम कह सकते हैं। बेसिक यूनिट और स्मॉलेस्ट टैक्सॉन जो हम कह रहे थे, लोअर वर्ड या ना यूज करके बेसिक यूनिट अगर हम बोले तो क्या थी आपकी स्पीसीज थी। पीवाईक्यू में सवाल पहले ही आ चुका था। मेरे दोस्त हमारा जो पेड बैच है ये भी लॉन्च हो चुका है। अगर आपको इन लेक्चर्स में मजा आता है तो पेड लेक्चर्स में आपको और भी मजा आएगा। काफी सारी और भी चीजें हैं क्योंकि टेस्ट सीरीज है and there are different kind of things that you can avail. Courses dot Brillix dot I O, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस पे जाओ, हमारे कोर्सेज को लो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वहां से पढ़ो और सिलेक्शन प्राप्त करो, है ना। प्लीज मेक श्योर आप हमारे टीम को सपोर्ट करने के लिए एक बार इन कोर्सेज को देखें जरूर, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएं और इस लिंक को क्लिक करें। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अलग अलग जगह पर। नोट्स के लिए आप टेलीग्राम पर या ब्रिलिक्स ऐप पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। Instagram पर आप लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप के लिए मुझसे जुड़ सकते हैं। ब्रिलिक्स ऐप को अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो इंस्टॉल कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और आज मैंने जो भी पढ़ाया है इसको लिखो, इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करो और आप अपलोड करो इसे ब्रिलिक्स ऐप के ऊपर। मैं आपके नोट्स को पर्सनली चेक करूंगा और कमेंट करके आपको इंपॉर्टेंट फीडबैक्स भी दूंगा। डेली का काम डेली होना चाहिए, डेली के नोट्स डेली अपलोड होने चाहिए। Regards, thank you so much, bye bye, take care, lots of love, जय हिंद। मिलता हूं आपसे अगले सेशन के अंदर, जहां इस चैप्टर को खत्म कर रहे होंगे हम लास्ट टॉपिक पढ़ के, जिसका नाम है टैक्सोनॉमिक एड्स। शुक्रिया, मिलता हूं अगले सेशन में, बाय।